हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 14 June 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 14 June 2023 के daily current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI के नए CEO कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमित अग्रवाल। तो हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए CEO अमित अग्रवाल बने हैं। अब UIDAI का पूरा नाम है unique identification authority of India. इसकी स्थापना 28 जनवरी 2009 को हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री लर्न एंड अर्न योजना किस राज्य ने शुरू की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। तो हाल ही में मुख्यमंत्री लर्न एंड अर्न योजना मध्य प्रदेश राज्य ने शुरू की है। मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने युवाओं को रोजगार कौशल सिखाने और उन्हें 8,000 से 10,000 रुपये प्रति माह भत्ता प्रदान करने के लिए यह घोषणा शुरू की है। अब मध्य प्रदेश जो राज्य है इसकी राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी NTA के नए महानिदेशक कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सुबोध कुमार। तो हाल ही में राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी NTA के नए महानिदेशक सुबोध कुमार बने हैं। NTA का पूरा नाम है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। इसकी स्थापना सन 2017 में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक पवन सुरंग जे एफ ट्वेंटी टू का अनावरण किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चीन। तो हाल ही में चीन देश ने दुनिया की सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक पवन सुरंग जे एफ ट्वेंटी टू का अनावरण किया है। चीन ने उत्तरी बीजिंग के पहाड़ी हुआरो जिले में स्थित दुनिया की सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक विंड टनल का निर्माण पूरा कर लिया है। जे एफ ट्वेंटी टू नामक इस सुरंग का व्यास चार मीटर है और यह प्रति सेकंड दस किलोमीटर तक की अविश्वसनीय रूप से उच्च वायु प्रवाह गति उत्पन्न कर सकती है। अब चीन जो देश है, चीन की राजधानी है बीजिंग। चीन की मुद्रा है रेनमिनबी और चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021-23 का खिताब किस टीम ने जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑस्ट्रेलिया। तो आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021-23 का खिताब ऑस्ट्रेलिया टीम ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले राष्ट्रीय प्रशिक्षण सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नई दिल्ली। तो 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पहले राष्ट्रीय प्रशिक्षण सम्मेलन का उद्घाटन नई दिल्ली में किया है। इस सम्मेलन का उद्देश्य देश भर में सिविल सेवकों के लिए प्रशिक्षण बुनियादी ढांचे को मजबूत करना है। इसके जरिए सिविल सर्वेंट्स अपने आप को ग्रूम कर सकेंगे और राष्ट्र निर्माण में सहायता कर सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिजिटल भुगतान में विश्व रैंकिंग 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत। तो डिजिटल भुगतान में विश्व रैंकिंग 2022 में अपना देश भारत शीर्ष स्थान पर रहा है। वर्ष 2022 में नवासी दशमलव पाँच मिलियन डिजिटल लेन देन के साथ भारत डिजिटल भुगतान में पाँच देशों की सूची में शीर्ष पर रहा है। इस सूची में दूसरा स्थान ब्राज़ील का है, जिसने उनतीस दशमलव दो मिलियन लेन देन किए और उसके बाद चीन सत्रह दशमलव छः मिलियन लेन देन के साथ तीसरे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्था ने राष्ट्रीय अभियान व्यसन मुक्त अमृत काल लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, NCPCR। तो NCPCR ने राष्ट्रीय अभियान व्यसन मुक्त अमृत काल लॉन्च किया है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा हाल ही में राष्ट्रीय अभियान व्यसन मुक्त अमृत काल शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य तंबाकू और नशा मुक्त राष्ट्र बनाना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश को हराकर महिला जूनियर एशिया कप 2023 हॉकी का पहला खिताब जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोरिया गणराज्य। तो भारत ने कोरिया गणराज्य को हराकर महिला जूनियर एशिया कप 2023 हॉकी का पहला खिताब जीता है। भारतीय महिला हॉकी टीम ने काकामिगहारा जापान में महिला जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब जीतने के लिए कोरिया गणराज्य को हराया और यह पहली बार है जब भारत ने महिला जूनियर एशिया कप जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सड़कों पर अवैध कचरे की सूचना देने हेतु रिवार्ड सिस्टम शुरू किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केरल। तो केरल राज्य सरकार ने सड़कों पर अवैध कचरे की सूचना देते हुए रिवार्ड सिस्टम शुरू किया है। इस योजना के तहत नागरिक सार्वजनिक स्थानों, निजी संपत्ति और जल निकायों में कूड़े या डंपिंग के बारे में रिपोर्ट करेंगे और जो व्यक्ति इस तरह के उल्लंघन के बारे में अधिकारियों को सूचित करेगा उसे 2500 रुपये या लगाए गए जुर्माने का 25% दिया जाएगा। अब केरल जो राज्य है इसकी राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन और राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बीएसएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नितिन अग्रवाल। तो हाल ही में नितिन अग्रवाल को बीएसएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। केरल कैडर के उन्नीस सौ नवासी के आईपीएस अधिकारी नितिन अग्रवाल को सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी विकास मंत्रियों का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वाराणसी। तो जी ट्वेंटी विकास मंत्रियों का सम्मेलन वाराणसी में आयोजित किया गया। वाराणसी में जी ट्वेंटी विकास मंत्रियों का सम्मेलन आयोजित किया गया और इस बैठक में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी भाग लिया। पिछली वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में मेटा और महिला मंत्रालय ने कौन सा नया अभियान लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी, नए भारत के सपने। तो हाल ही में मेटा और महिला मंत्रालय ने नए भारत के सपने एक नया अभियान लॉन्च किया है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में महिलाओं के लिए शक्ति स्मार्ट कार्ड योजना किस राज्य ने शुरू की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।